7.2.2 जन्तू उतकों का समोही करण Grouping of Animal Tissues आईए अब हम जन्तू उतकों के एक प्रकार के समोही करण को समझते हैं जन्तू उतक कारियों के आधार पर चार प्रकार के होते हैं त्वचिय उतक, संयोजी उतक, पेशिय उतक, तंत्र का उतक त्वचिय उतक, ये उतक शरीर में पाय जाने वाले विभिन अंगों की सुरक्षा करने का कार्य करते हैं इनके उधारन हैं त्वच्चा मुह की आंतरिक सतह, रक्त वाहीनियों के किनारों, फेफणों की वायू कुपिकाओं वा व्रिक की नलिकाओं में पाय जाने वाला उतक संयोजी उतक, शरीर का निर्मान कर विभिन अंगों को व्यवस्थित करने, जोड़ने वा सहारा देने का कार्य करते हैं पेशिय उतक, शरीर के विभिन अंगों को गती देने का कार्य करते हैं तंत्रिका उतक शरीर के विभिन अंगों में सम्वेद नाओं व उद्धीपनों का सववहन करने का कार्य करते हैं। तंत्रिका उतक शरीर के विभिन भागों में पाई जाने वाली तंत्रिका कोशिकाओं के समुहु हैं। संयोंजी उतक चार भगों में विभजित होता है, अंतराली उतक, वसिय उतक, तरल उतक, कंकाली उतक अन्तरालिय उतक ये अन्तरिक अंगों को सहारा देने का कारे करते हैं ये अन्तरांगों, पीश्यों, तवचा के मध्य, रप्त वाहिन्यों तथा तंतRIका कोशिकाओं के चारों और पाया जाता है वसी उतक शरीर के ताप को नियंत्रित करता है तथा अंगों की दबाव वा जटकों से रक्षा करता है ये त्वचा के नीचे पाया जाता है तरल उतक तरल उतक का कार्य शरीर के तापक्रम पर नियंतरन ओक्सिजन वा कार्बन डियोक्साइड का समवहन शरीर की रोगों से सुरक्षा और तरल उतक दो प्रकार के होते हैं, रक्त और लसिका कंकालिय उतक कंकालिय उतक का कार्य शरीर का धाचा बनाना, सुरक्षा तथा गती में सहायता करना होता है कंकालिय उतक भी दो प्रकार के होते हैं, अस्थी, उपास्थी पेशिय उतक पेशिय उतक को हम तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं रेखित पेशी, आरेखित पेशी, हिर्द पेशी हाथ, पैर, गरदन, आदी से चुड़ी पेशियां जो हमारी एक्छानुसार कार्य करती हैं और एक हिदपेशी आहार नली, श्वास नली, रक्त वाहिन्यों आदी में पाई जाती हैं, हमारी इच्छा नुसार कार्य नहीं करती हैं हिदपेशी हिर्दे में पाई जाती हैं, जीवन पर्यांत कार्य करती हैं